आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी कमाल की नेचुरल वाटरप्रूफ हेयर डाई। इसको यूज़ करके अपने सफ़ेद बालों को प्री मैच्योर ग्रे हेयर को कवर कर सकते हैं इंस्टेंटली और जो रिजल्ट मिलने वाला है आपको कमाल का मिलने वाला है। और मैं आपके साथ प्रूफ लाइव डेमो भी शेयर करने वाली हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Akanksha and welcome back to my channel. I really hope कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे, खुश होंगे, काफ़ी पॉजिटिव होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मानसून आ चुका है और कई जगह पे तो बहुत ज़्यादा बारिश होना स्टार्ट हो चुकी है और इस दौरान क्या होता है कि कई बार हम अपने सफ़ेद बालों को प्री मैच्योर ग्रे हेयर को कवर करने के लिए कोई डाई अप्लाई करते हैं और बारिश होने के कारण जो कलर है हमारे बालों का डाई का वो निकल जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इसका सॉल्यूशन लेके आई हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वाटरप्रूफ इंस्टेंट हेयर डाई। इसको आपको ना ही तीन घंटे लगाना है अपने बालों में, ना ही आपको ओवरनाइट इसको सोक करना है। आप इसको इंस्टेंटली टेन मिनट्स में अप्लाई कर सकते हैं और अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। बहुत ही नेचुरल है, कोई केमिकल यूज़ नहीं हुआ है और इसमें हम केवल और केवल टू मेन इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाले हैं और आप इसको इंस्टेंटली प्रिपेयर करके अपने सफ़ेद बालों को कवर कर सकते हैं, प्री मैच्योर ग्रे हेयर को कवर कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इस रेमेडी को टू डिफरेंट तरीके से प्रिपेयर करूंगी। पहला जो तरीका है वो नॉर्मल, अगर आपको कहीं पार्टी में जाना है और आप इंस्टेंटली अपने सफ़ेद बालों को काला करना चाहते हैं। कई बार क्या होता है कि आपने हिना, इंडिगो या कोई मार्केट वाली डाई अप्लाई की है, लेकिन फिर भी आपके कुछ बाल सफ़ेद हो जाते हैं जो कि आपको अच्छे नहीं लगते। आप कहीं पार्टी में जाना है और आपके पास अगेन हेयर डाई अप्लाई करके अपने सफ़ेद बालों को कवर करने का टाइम नहीं है, तो जो ये वाली रेमेडी है आप इसको अपने बालों में केवल केवल पाँच मिनट लगाइए और आपके सफ़ेद बाल सारे कवर हो जाएंगे, एकदम नेचुरल ब्लैक हो जाएंगे। और जो सेकंड रेमेडी है वो भी आप इसको इंस्टेंटली प्रिपेयर करके टेन मिनट्स में अपने बाल पर अप्लाई कर सकते हैं और वाटर प्रूफ ये रेमेडी है, अगर कहीं बारिश होती है तब भी जो ये कलर है आपके बालों से बिल्कुल भी नहीं जाएगा। बहुत ही सिंपल सी रेमेडी और नेचुरल है, प्रिपेयर करना काफ़ी आसान है। तो कैसे प्रिपेयर करना है, यूज़ करने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा डिफरेंट है और जो रिजल्ट है मैं आपके साथ लाइव डेमो शेयर करने वाली हूँ। मैं आपके साथ दिखाऊंगी कि पानी से भी ये कलर नहीं जाता है। तो चलिए देखते हैं कैसे इस कमाल की रेमेडी को हम प्रिपेयर करते हैं। हाँ जी, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर यूज़ करना है लोहे का बर्तन। अब आप ये मत सोचिए कि मैंने इसको वॉश नहीं किया है। अगर आपके पास लोहे का बर्तन है उसमें आपके काई लग चुकी है, जंग लग चुकी है, ऐसा ऑरेंज कलर का कलर आ चुका है, तो आपको वॉश नहीं करना है। इसी में जो रेमेडी है उसको प्रिपेयर करना है। अगर आपके पास जो लोहे की कढ़ाई है वो क्लीन है तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसके बाद अब हमें फर्स्ट इंग्रेडिएंट लेना है, वो है आंवला पाउडर। आप सभी जानते हैं आंवला पाउडर हमारे प्री मैच्योर ग्रे हेयर के लिए कितना अच्छा होता है, लेकिन अभी हम इंस्टेंट हेयर डाई बनाने वाले हैं तो हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं चार चम्मच आंवला पाउडर की। इस रेमेडी को आप स्टोर करके लंबे टाइम तक रख भी सकते हैं, इसलिए मैं थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में इसको प्रिपेयर करने वाली हूँ। तो चार चम्मच आंवला पाउडर ले लिया है। अब आपको एकदम जो गैस की फ्लेम है लो कर लेनी है, नहीं तो जो आंवला पाउडर है वो जल जाएगा।
लो फ्लेम करके गैस की इसको आपको रोस्ट करना है। सेकंड जो इंग्रेडिएंट है वो है हमारा चाय पत्ती। चाय पत्ती बहुत ही अच्छा है प्री मैच्योर ग्रे हेयर के लिए, बालों में शाइन लाने के लिए, आपके जो बालों का कलर है नेचुरल वो चला गया उसको वापस लाने में है। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच चाय पत्ती यूज़ की है, ब्लैक टी, जो नॉर्मल आप चाय पीते हैं वो वाली चाय पत्ती आप यूज़ कर सकते हैं। अब आपको इसको हल्के हल्के रोस्ट करना है। आंवला जो हमने यहाँ पर यूज़ किया है वो आपके प्री मैच्योर ग्रे हेयर को रिवर्स करने में हेल्प करता है, होने से रोकता है, आपके बालों में शाइनिंग लेके आता है, हेयर फॉल को कंट्रोल करता है और हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। तो इसको आपको तब तक रोस्ट करना है जब तक जो दोनों इंग्रेडिएंट हैं एकदम डार्क ब्लैक कलर के ना हो जाए। और अभी आपको इसमें छोटे छोटे यहाँ पर आंवले पाउडर के पार्टिकल्स दिख रहे होंगे, उसको आपको अच्छे से प्रेस करना है क्योंकि हमें एकदम स्मूथ पाउडर बना के तैयार करना है। तो मैंने इसको प्रेस करते करते एक स्मूथ पाउडर फॉर्म की कंसिस्टेंसी बना ली है और एकदम डार्क ब्लैक जब तक ना हो जाए तब तक आपको इसको रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट करना है। तो ये हमारा पाउडर बनकर तैयार हो गया है, डार्क हो गया है। अब आपको क्या करना है, जो गैस की फ्लेम है उसको ऑफ कर देना है और इस पाउडर को ठंडा होने के लिए थोड़ी देर छोड़ना है। तो जो पाउडर है वो ठंडा हो चुका है। अब मैंने इसको ऐसे हाथ से टच किया, आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा ब्लैक कलर आया है। यही ब्लैक कलर हमारे बालों में आने वाला है। ठंडा हो चुका है। अभी जो पर जो हमने चाय पत्ती यूज़ की है वो उतनी ज़्यादा पाउडर फॉर्म में नहीं हो पाई है। तो क्या करना है, आपको मिक्सी जार लेना है और जो हमारा आंवले का और चाय पत्ती का पाउडर है रोस्टेड, उसको इसमें ट्रांसफ़र कर लेना है। और उसके बाद हमें एकदम स्मूथ पाउडर बना के तैयार करना है। बहुत ही ईजिली पाउडर बन जाएगा, कुछ भी आपको इसमें ऐड नहीं करना है, केवल आपको एकदम स्मूथ पाउडर बनाना है इन दोनों इंग्रेडिएंट का। तो कुछ इस फॉर्म में हमारा पाउडर बनकर तैयार हो गया, आप देख सकते हैं। फिर भी क्या हो सकता है, थोड़े बहुत पार्टिकल्स रह सकते हैं, एकदम पाउडर फॉर्म में नहीं हो हुआ होगा, तो आपको कोई चलनी लेनी है और उसकी हेल्प से इसको छान लेना है, क्योंकि जितना महीन जितना स्मूथ हमारा पाउडर होगा उतने ही अच्छे हमारे बाल पर रिजल्ट मिलेंगे। तो ये तो मैं फाइन पाउडर बना के तैयार करना है। तो हमारे फाइन पाउडर बनकर तैयार हो गया। इसको मैंने एक बार टच किया और टच करने के बाद जो रिजल्ट्स थे कमाल के थे, अमेजिंग थे। अब हम चलते हैं आगे की प्रिपरेशन के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपने पाउडर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाया है तो आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, तो ख़राब नहीं होगा। और जब भी रेमेडी प्रिपेयर करनी हो तो उस पाउडर को यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने अभी यहाँ पर इसको एक छोटे से कटोरी में ट्रांसफ़र कर लिया है, बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब जो रेमेडी है वो हम प्रिपेयर करते हैं। जो हमारी पहली रेमेडी है वो वाटरप्रूफ डाई है। तो उसके लिए आपको लेना है एक छोटा सा बाउल और हमें इसमें ऐड करना है वैसलीन का। जो वैसलीन की क्वांटिटी है बहुत कम लेनी है, या फिर जितने अमाउंट पे आपके सफ़ेद बाल हैं उसके अकॉर्डिंग जो क्वांटिटी है कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने बहुत ही थोड़े अमाउंट में यहाँ पर वैसलीन यहाँ पर यूज़ की है। अब हमें इसमें ऐड करना है पाउडर। तो मैं हाफ स्पून पाउडर यूज़ कर रही हूँ।
जो कि हमने बना के तैयार किया था, और थ्री टू फोर ड्रॉप्स यहाँ पर ऐड करना है हमें कोकोनट ऑयल। बहुत ही कम अमाउंट में कोकोनट ऑयल यूज़ करना है, जिससे हमारे बाल मॉइस्चराइज रहेंगे। तो ये तीनों इंग्रेडिएंट हमने ऐड कर लिए। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स करना है। मैं फिंगर्स की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो स्पून की हेल्प से मिक्स कर सकते हैं, जैसे कंफर्टेबल हो आप इसको मिक्स कर लीजिए। जैसे आप मिक्स करेंगे धीरे धीरे एक बहुत ही डाई फॉर्म कंसिस्टेंसी बनके तैयार हो जाएगी, स्मूथ कंसिस्टेंसी बनके तैयार हो जाएगी और जो कलर है आपको मिलेगा कमाल का मिलेगा। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद कुछ इस कंसिस्टेंसी की हमारी जो है ये वाली हेयर डाई है बनके तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कि जो कलर आया है कितना कमाल का आया। मेरे जो कलर है मेरी फिंगर्स पर देख सकते हैं एकदम डार्क जेट ब्लैक कलर आया है। यही डाई हमारे बालों को काला करने वाली है। ये वाटरप्रूफ है। रिजल्ट मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी। जो नेक्स्ट रेमेडी है वो नॉर्मल रेमेडी है, आप इसको कभी भी कभी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पानी डलेगा तो ये जो कलर है वो निकल जाएगा। तो उसके लिए मैंने एक बाउल लिया और इसमें हमने ऐड किया है एक बड़ी चम्मच पाउडर जो हमने बना के तैयार किया था आंवले से और चाय पत्ती से, और इसमें हमें ऐड करना है aloe vera gel. Aloe vera gel आपके बालों को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, साथ ही साथ आपके बालों में बहुत जल्दी से एब्जॉर्ब हो जाता है। तो जब आप इस कलर को अपने बालों पे अप्लाई करेंगे तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कुछ भी अप्लाई किया है। विद इन टेन मिनट्स जो कलर है, जो आ, आ, जो जेल फॉर्म की कंसिस्टेंसी आपके बालों में एब्जॉर्ब हो जाएगी, क्योंकि जो एलोवेरा जेल होता है एक कंडीशनर का भी काम करता है, तो बहुत ही अच्छे से आपके बालों को नरिश करता है और जो कलर है आपका, जो ब्लैक कलर है वो आपके बालों पे आ जाएगा, जितना भी चिपचिपापन है वो सारा चला जाएगा। तो ये हमारे तो कमाल की रेमेडी बनके तैयार हो गई है। पहले ही है ये वाटरप्रूफ हेयर डाई और जो सेकंड हेयर डाई है वो natural hair dye है। आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं। इसको यूज़ करके आपको एकदम नेचुरल वाला लुक आने वाला है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कोई कलर अप्लाई किया है, एकदम नेचुरल आपके बाल काले लगेंगे। और ये पाउडर है, ये आपको स्टोर करके रखना है। आपको जब भी ज़रूरत पड़े अपने बालों को कलर करने के लिए, तब आप इस पाउडर से इस रेमेडी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये दोनों रेमेडी हमारी तैयार हो चुकी है। अब मैं आपके साथ लाइव डेमो शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने ईयरबड ली यहाँ पर और जो ये वाटरप्रूफ कलर है इसको मैंने अच्छे से अपने हाथों पे अप्लाई किया है। मैंने यहाँ पर ईयरबड यूज़ किया है आपको डेमो देने के लिए। आप यहाँ पर हेयर डाई ब्रश और या टूथ ब्रश होता है उसकी हेल्प से अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं। जो ये नेक्स्ट वाली रेमेडी है ये नॉर्मल है, ये पानी से निकल जाएगी, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, वो भी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। जब आप इसको अपने बाल पे अप्लाई करेंगे बहुत ही ईजी अप्लाई हो जाएगी और जितना भी इसका गीलापन है वो विद इन टेन मिनट्स आपके बालों में एब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि इसमें एलोवेरा जेल यूज़ हुआ है। तो ये दोनों रेमेडी मैंने अपने हाथों में अप्लाई कर ली है। मैंने एक बर्तन लिया है, उसके ऊपर मैंने अपने हाथ को रखा है जिससे मैं पानी डालूँ तो इधर उधर ना जाए, बर्तन में ही जाए। और ये आप देख सकते हैं पानी डालने के बाद जो एलोवेरा जेल वाली रेमेडी थी वो पूरी क्लीन हो गई है, वो पूरी वॉश आउट हो गई है और जो वाटरप्रूफ हेयर डाई थी वो बिल्कुल भी नहीं गई है। मैं आपको टेस्ट करके दिखाती हूँ, बिल्कुल भी इसका जो कलर है बिल्कुल भी नहीं निकलेगा।
तो ये इसके रिज़ल्ट है। मैं अगेन आपको एक बार फिर से थोड़ा सा पानी डाल के इस पर दिखाती हूँ कि उसके बाद सेकंड एप्लीकेशन में अगर आप पानी अप्लाई करेंगे तो जो ये कलर है वो रहेगा या निकल जाएगा। तो मैंने फिर से इस पर पानी को यहाँ पर अप्लाई किया है। तो आप देख सकते हैं अभी भी जो कलर है टस से मस नहीं हुआ है, जैसा था पहले वैसा ही अभी भी है। तो आप देख सकते हैं कमाल का हेयर डाई है, आप इसको इंस्टेंटली अप्लाई कर सकते हैं और कहीं भी जा सकते हैं। आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाने वाली है क्योंकि ये एकदम नेचुरल है। तो गाइज आपने देखा कि हमने आपके साथ ये कमाल की टू रेमेडीज़ प्रिपेयर की हैं। जब भी आपको लगे कि आपके पास सफ़ेद हो रहे हैं, आपको इंस्टेंटली अपने बालों को कलर करना है, तो आप ये रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। मैंने जो आपके साथ रेमेडी शेयर की है वो मैंने आपको अपने हाथों पे अप्लाई करके दिखाई है कि कैसे ये पानी से जो कलर है वो नहीं जाता है। आप इस रेमेडी को सेम इसी तरीके से अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं। जो हेयर ब्रश आता है डाई वाला, उसकी हेल्प से अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो टूथ ब्रश होता है उसकी हेल्प से अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं जहाँ जहाँ आपके सफ़ेद बाल हैं। अब बात आती है जो कलर है वो कितने दिन तक टिकेगा। पहला जो कलर था जो वाटरप्रूफ नहीं था वो तो क्या होगा कि आप इसको अप्लाई करेंगे और जब भी पानी से वॉश करेंगे तो जो कलर है वो चला जाएगा। जो सेकंड वाला कलर है, जो वाटरप्रूफ कलर है, वो पानी से नहीं जाएगा। आप जब शैम्पू यूज़ करेंगे तो उसके बाद जो कलर है वो चला जाएगा। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि इंस्टेंट हेयर डाई है, ये आपके बालों को लंबे टाइम तक काला रखने नहीं वाली है। आपको अगर इंस्टेंटली अपने सफ़ेद बालों को काला करना है वन टाइम के लिए, तो उस टाइम के लिए जो कलर है ये बहुत ही अच्छा है। तो आप इस तरीके से अपने बालों को इंस्टेंटली ब्लैक कर सकते हैं। नेचुरल है, कोई इसका डिसएडवांटेज नहीं है। तो गाइस यही थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ जो आज की वीडियो है आपको पसंद आई हो। अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ, रिलेटिव के साथ, या फिर जहां आप शेयर कर सकते हैं। कोई रिक्वेस्टिंग वीडियो हो, कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक stay healthy, be safe, bye bye, take care.